यूपी और उत्राखन की खबरों के लिए एवीपी गंगा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दमाएं आप देख रहे हैं एवीपी गंगा खबर आपकी जुबा आपकी नवस्कार मैहूर आजीव ढॉंडियाल सुबह के ग्यारा बच गया हैं वक्त है प्रदेश प्लस का और प्रदेश प्लस के शुरुबात करेंगे आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी के ग्रांड मेगा शो के साथ जो वो अपने संसद्य क्षेत्र वारांसी में करने वाले पीम के कारक्रम को लेकर समरतास तयारियां चल रहे हैं पूरी काशी दुलहन के तरह सजी हुई है कुछ नजारे आपके सामने हैं कुछ तस्मीरें आपके सामने हैं काशी है तयार फूलों से सजी हुई है घाटों पर किस तरह के सजावट है वो आप इन द्रिश्यों में द तो पीम के दौरे को लेकर हर तरह सबर्दस पुक्सा देखने को मिल रहा है पीम के वारारसी पहुंचने से पहले ही सबर्दस तैयारियों की छलक देखने को मिली है यह तो पीम के पहुंचने से पहले के तस्विरें पीम जब होंगे उस वक्त का नजारा कैसा होगा आप एक तस्मेर आपको सबसे पहले एबीपी गंगा पहुचाएगा आप तक लाएगा इसके लिए चपे चपे पर एबीपी गंगा की टीम मौजूद है काशी के राजगार से लेकर काशी विश्वनात धाम तक सबी जगहों पर एबीपी गंगा की टीम हमारे समवादाता हमारे स साथ होंगे तो एबीपी गंगा के पूरे टीम मौजूद है भगवान विश्वनात के इस नगरी में जहां के राजा माने जाते हैं भगवान विश्वनात वो नगरी कैसी दिख रहे हैं वो नगरी कैसी सजी हुए है एबीपी गंगा के कैमरों से आप देखिए एबीपी गं नतीजा है कि इतनी खुबसूरत दिख रहे है काशी इतना भव्या है यहां का नजारा देव दीपा वली है और इस मौके पर आज प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचने वाले हैं दीपदान के लिए पुलिस से एक रिक्वेस्ट है ये चेट तिंग किले के सामने किसी को मत आने दे प्लीज जब तक ये टेस्टिंग चल रहे है तब तक किसी को मत आने मत दे हैं और अब सीधर उगरते हैं हमारे ब्यूरोची विरेश पांडे का जो हमारे सा जुड़ गया है विरेश अब धीरे धीरे वक्त आगे बढ़ रहा है और उत्सुक्ता बढ़ रहे होगी वहाँ पर लोगों की लेकिन बढ़ते वक्त के साथ अभी उत्सुक्ता कितने बढ़ी पुलिस सेक्ट रिक्वेस्ट है ये चेट सिंग के राजियो एबीपी गंगा के दर्शकों को मैं पतित पावनी गंगा के विहंगम दिश्च को दिखाना चाहता हूं कि अस्थानी सांसद और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगमन का इंतजार न केवल काशी की जनता कर रही है बलकि ये गंगा की कर रही है और यही वज़ा है कि गंगा की लहरों की रवानी में आज गजब का जोस है और जबानी है वज़ा भी माकूल है क्योंकि देवाधी देव महादेव की नगरी में आज की शाम पूनम के चांग की अगवाई में आसमा के सितारों की जिलमिलाती बारात असंख दीपों की शकल में सुरसरी के फूलों पर उतरानी है यानि आज पंदर लाक दियों से गंगा के इस पार गंगा के उस पार जगमगाहट होगी और लाखो लाख नेत्र यूगल इस दिन गंगा के साथ आकाश गंगा के मिलन की अनमोल गड़ी के गवाः बनेंगे साक्षी बनेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी गंगा के समानांतर प्रवाहित जियोती गंगा के हमरा बनेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और यही हाल देव दिवाली का है और विश्व पटल पर इसे और फैलाने की कोशिस में परेटन को आगे बढ़ाने की कोशिस में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी योगी आधितिनाथ की जोड़ी लगी हुई है इससे भी आगे उमंग का ये रंग तरंग बनकर रंगों में दोडने लगा तो ये आयोजन लोक उत्सव बनकर जन्मानस के दिलों में उतर चुका है, यानि लोगों की सहभागिता से ये देव दिवाली आगे बढ़ रहा है, हलाकि हम कहें तो लगभग तीन दशक की जोशीली यात्रा के बाद देव दिपावली का ये भब्य उत्सव, ह और नहीं धीला पड़ेगा, इसका विस्तार बढ़ता जा रहा है, और इसके विस्तार और प्रसार के लिए प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी यहां आ रहे हैं, किसी दौर में गंगा के घाटों तक ही सिमित्रा लोक मानस की स्रद्धा से जुड़कर कल्पना से अभू अभ पर दियों से सजाने लगे हैं, और अब तो गंगा के पार भी लगभग 10 लाख दियों से सजाया जाएगा, मैं अपने छायाकार से कहूंगा, कि अगर कैमरे की नजर से दिखा सकें, गंगा के उस पार रेत पर ठीलों पर सजावट बढ़ी है, और लोग लगे हुए हैं, ल हबेता को चमकाने में हजारो स्वहम सेवक और काशिवासी लगे हैं, दिपावली के महज पकवारे भर बाधी, उजालों की बारिश में सिवनगरी को नहलाने की कोशिस शुरू हो गई है, बड़ी बात यह है कि नगर के सबसे विराट वरंगीले, चमकीले, उत्सों की तरह हम अगर कहें, उसकी भात कहें, तो जन सहभागिता की भाती पर ठीकी हुई है, यह पूरी देव दिवाली और इसमें युवाओं, महिलाओं के प्रभावी, जुडाओं ने इस पौरानिक पर को एक अंतराश्री आयोजन बना दिया है, और इसे दुनिया के सबसे बड़े रंगा-रंग उत्सों के शिखर तक पहुंचाया है, आदिकेशो घाट से शुरू करें, तो राज घाट गया घाट, सिंधिया घाट, ललिता घाट, मीर घाट से लेकर दस्वासों में घाट, सीतला घाट, अहिल्या बाई घाट, राजा चेश सिंग घाट, केदार घाट, त चट से दिखाना चाहता हूं कि कितना मरोर मनोरम द्रिश्च है, और इसकी तैयारियों में हजारो स्वयम सेवक लगे हुए है, चकाचक नजर आने के लिए कोशिसे चल रही है, गंगा की हर फुकार पर दोड़ चले आने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी इस उत्ष का दियाबाती अक्षत रोली और फलफूल से भरी थालियों लेकर और दोरिया सजाकर प्रधानमंत्री के आगमन का इंतजार काशीवासी कर रहे हैं, और इस तरह का थिक्षर कर रहे हैं, क्या पूर्व के सालों में भी इसी तरह का नजारा होता था दीप दीपापली के मौ पॉजूद इसके देव दिवाली का जो दृष्ष्य होता था वो विहंगम होता था लेकिन इस बार कुछ अलग होना है अलग इस बात को लेकर है कि मैं इस गंगा के घाटों को दिखा रहा हूं यहां तो देव दिवाली का आयोजन होता था लेकिन गंगा के उस पार अगर मै कि उस पार रेती पर भी सजाय जा रहा है और पांच हजार से जादा स्टोहम सेवक लगाए गए हैं चाहें वो सरकारी कर्मचारी अधिकारी सिक्षक हों उनको जिम्मधारी दी गई है वहाँ सेंड आर्टिस्ट ने अलग-अलग अपनी कलाकृतियों से उस बालू की रेती को सजाया है और इसके माध्यम से हम ये कह सकते हैं कि जो गंगा यानि नई काशी के विकास की परिकल्पना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की है उसे हम साकार कर सकते हैं गंगा के उस पार यानि मुगल सराय और राम नगर की विकास की भी विकास गाथा होगी प्रधानमंत् हैं काशी में पर्व उत्सों में उसकी आध्यात्मिक्ता के गुण सुत्र छिपे होते हैं राजीव और यहीं तत्व वैश्विक ख्याती पाचुके दिपावली नहीं तस्वीरें दिखा रहे हैं विलिश में आपके पास लॉटरा हमारे साथ हमारे समवादाता जुड़ गय है और इसे को लेकर काशी उत्साहित है बाबा विश्वनात मंदिर हो या फिर सड़क हो हर और मुदी मुदी है एबीपी गंगा ने शहर का हल जाना है देखिए प्रधान मंत्री आज काशी आ रहे हैं और काशी में किस तरह की तयारी है किस तरह का दृश्य है यह एबीपी आज घाट आएंगे और आप देखें इस तरफ आप देखें हर और आपको सुरक्षा की बेवस्था दिखाई देगी बेरिकेटिंग दिखाई देगी सुबह सुबह कहते हैं कि काशी की सुबह मशूर होती है काशी की सुबह जानी जाती है पहचानी जाती है सुबह बनारस का ये नाम काशी के लिए खास होता है तो आज काशी की सडकों पर गलियों में हर तरफ आपको उत्सा दिखाई देगा लोग आज यही चर्चा करते नजार आ रहे हैं कि आखिर प्रधान मंत्री का जब आगमन होगा तो स्वागत कैसे करेंगे तैयारी कैसी होगी क्या होगा स तब के मन में ये उत्सुकता है कि जब प्रधान मंत्री आएंगे तो खास क्या होगा तो हम आपको द्रिश्च दिखा रहे हैं सडकों का आप देखें रोजाना की तरह सुबा आज हुई है आज देव दिपावली है और आज धार्मिक पर्व काशी के लिहाज से बड़ा ध खास हो जाता है एक तरह से उत्सव सा महौल हो जाता है तो आज काशी में बड़ा उत्स में प्रधान मंत्री का आगमन और इसके साथ ही देव दिपावली हैं। बनाई जा रही है किस तरह से दीपक्तिम्टे मा रहे हैं इन सब को देखेंगे और गंगा के इस पार ही नहीं बलकि गंगा के दूसरे छोड पर भी पूरी तरह से सजी हुई काशी दिखाई देगी तो प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी काशी आने वाले हैं काशी की सडकों की बात करें हम घाटों की बात करें काशी विस्वनात मंदिर की बात करें तो सब जगह पर उत्सा है तैयारियां जोरू पर चल रहे हैं मुख्यमंत्री चूंकि पहुंचे थे तैयारियां उन्होंने देखी थी, तो उनमें कोई कमी है नहीं, मुख्य मंतरी, योगी आधितनाथ खुद पहुँशना है, प्रतान मंतरी नरींदर्मोदी को रिसीब ओई करेंगे, उनके साथ मो नज़र आएंगे, और अलग अलग कारेक्रमों में हिस्सा बनेगा और हमारे साथ हमारे समवादाता लगातार बने हुए है मुहमद मुहिन हमारे समवादाता हमारे साथ बने हुए नितीश पांडे भी जोड़ गया है हमारे साथ पहले मुहिन मैं आपके पास अना चाहता हूँ आप सारनाथ में इस वगत है जहाँ पर लेजर शो होने वाला है आप दर्शकों को बताएं कि वहाँ पर क्या तस्वीर दिखाया जाएगा लेजर शो में यहां पर आ रहे हैं लेकिन अकेले सिर्फ प्रदानमंत्री यहां पर नहीं आ रहे हैं आज के इस खास मौके पर बलकि बहुत बड़ी संख्या में देश के कोने-कोने सश्रत धालू यहां पर आए हुए हैं शाम को देवदीपावली होगी लेकिन आप देखिए अभी सुबह इतनी भीड हो गई है घाट पर कि तिल रखने तक की जगह नहीं है और देखिए तमाम लोग ऐसे हैं जो नावों से भ्रमड कर रहे हैं गंगा में भ्रमड कर रहे हैं और घाटों पर लोग घाटों के किनारे लोग आस्था के डुपकी लगा रहे हैं पूजा अर्चना कर हैं और सोचा जा सकता है अंदाजा लगा जा सकता है कि जब इस घाट पर अभी यह हाल है कि पूरा घाट शर्धालों के भीड से पटा पड़ा हुआ है तो शाम को जब यहां दीप चलाए जाएंगे खूपसूर सजावट की जाएगे लाइटिंग की जाएगे तब यहां क यह देवजू पर लिए फेमस फेस्टिवल है इसके लिए हम आप से देखने के लिए बहुत दिन से वेट करें तो यह मंबई से आये हुए हैं देव दीपा वली जो यहां पर भव्वे तरीके से मनाई जाती है उसका नजारा देखने के लिए आए हैं आप आगे आजाई बताइए आप कहां से आए हैं और किस तरह से आज शाम में आप बीतने वाली है क्या कुछ आप लोग करने वाले यहां पर जी में मद्द्प्रदेश से आया हूं असोगनकर से देव दीपावाली मनाने के लिए आया हूं खासतोर पर यहां पर यहां पर बहुत अच्छे त यहां पर हैं आप बताईए कहां से आई हैं आपने तो बिल्कुल काशी के अंदाज में तिलक लगा रखा है क्या कहना चाहेंगी यहां छटा किस तरह से मुझे अपर पूर्शाय है अब बहुत ही अदूत्य है हम लोग यहां के मिट्टी को भी चंदन समझते हैं और बाबा के रंग में रंग चुके हैं बड़ी सरधा के साथ आए हैं और महादीवदीवाली का सभाईगी बने यह मेरा सभागय होगा कि हम लोग यहां बनारज की खुन्य भूमी में आये हैं और इस भूमी को हम सत्त नमन पताई आज के दिन क्या कामना कर रहे ही बाबा विश्वनात है जी मुख्टी मिले यही बाबा भोलेनात से हमारी मनों कामना है और यहां पे जो भी व्यूस्ता है बहुत चाक चौबंद है और बहुत ही अच्छा मौहारे नितीश पांडे का नितीश उतसाहित हैं लो देप देव आबली को लेकर उतसाहित हैं लेकिन एक सवाल यहां पर क्राउड मैनेजमेंट का हो जाता है डीकि वह कैसे मैनेज होगा दूसरा आप इस पक्त जहांपर हैं वहां की तस्वीरें मितर्शकों को दिखाएं राजी वे इस वक्त हम चेस सिंग घाट मौझूद है चेस सिंग किला जहां से लेजर शो होना है और आप देखे आता वी अगलेको बनवाया था और पथर्वाले घाट और यहांसे लेजर शो को देखेंगे औप थीक है आपके पास लॉट रहे हैं अमने टीश तो लेजर शो होने वाला है और उसके विशेश तयारी है विरिश एक पर फिर से आपके पास यह आना चाहते है घाट किनारे आप खड़े है और भास जो द्रिश्या है वो बिहंगम द्रिश्या है लेकिन एक सवाल यहां बारमा रुट रहा है कि क्राउद मैनेजमेंड कैसे हो गया क्यों उसकी तेयरिया है वहाँ देखिए क्राउड मैनेजमेंट के जहां तक सवाल है लोग स्वता एक तरह से स्फूर्थ भावना से होकर यहां आ रहे हैं और यही वज़ा है कि जो काशी की जनता है और यहां के जो लोग हैं स्वेम सेवक हैं मैं दिखाना चाहता हूँ खुद एक्टिव हैं यहां पर साफ सफाई का काम चल रहा है पुलिस के जो लोग हैं वो लोगों से आग्रह कर रहे हैं और निवेदन कर रहे हैं और साथ ही साथ यहां की जनता यह जानती है कि जो प्रधानमंत्री हैं वो लगातार इस बात का आहवान करते हैं कि जब तक दवाई नहीं तब तक धिलाई नहीं दोगज की दूरी और तमाम आवान कर रहे हैं यहां के स्थानी सांसद और प्रधान मंत्री और करते रहे हैं ऐसे में जब प्रधान मंत्री यहां आ रहे हैं तो लोगों को एक उमीद भी है कि कोई बड़ी घोशला कर सकते हैं प्रधान मंत्री वैक्सीन को लेकर यह भी एक त गोशना यहां से हो सकती है एक बड़ी गोशना अपनी जो जनसबा है प्रधानमंत्री कर सकते हैं काशी में और काशी से पूरे देश को और पूरे संसार को ये संदेश दे सकते हैं कि कोरोना की जो बिभिष्ट का है कोरोना की का जो अंधकार है उससे निपटने के लिए हमने वैक्सीन और हतियार के तोर पर इजाद कर लिया है तो ऐसे में ये भी उमीद की जा रही है और क्राउड मैनेजमेंट की जातक बात है तो स्वता इस फूर्थ चेतना से लोग आगे बढ़ रहे हैं और काशी के लोग लोगों से आवान कर रहे हैं कि लोग सुरक्षित रहें और क्राउड मैनेजमेंट स्वेम करें क्योंकि क्राउड को कोई मैनेज नहीं कर सकता पुलिस नहीं कर सकती प्रशासन नहीं कर सकता लोगों में आत्मानुशासन नहीं होगा तो मैनेजमेंट नहीं हो सकता है और ये प्रधानमंत्री का संसली एक्षेत्र है, प्रधानमंत्री लागातार कोरोना को ले कर चिंतित रहते हैं, आवान करते हैं, लोगों को संदेश देते हैं, तो ऐसे में लोग जो हैं, वो सतर्क हैं, खुद इस बात को ले करता है, यही एबीपी गंगा पे लोगों से हमारी लगातर जानी है तो प्रधान मंत्री नरींद्र मूदी पहुंशने वाले हैं अपने संसाद्य यकुषद में पहुल करूँचेंगे जहापँ पर होंगे मुख्यमंत्र योगी आदेतनात उनको रिसीव करने के लिए और हमारे साथ हमारे समवादाता लगातार बने हुए हमारे बिरो चीफ विरेश पांडे हमारे साथ चुड़े हुए हमारे समवादाता मुहमद मुहिन हमारे साथ है एक बार फिर से मोहीन आपकर रूखर लेते हैं मोहीन तैयारियां आप दिखा रहे हैं रंग आप दिखा रहे हैं लोगों से आप बात करें इसके साथ-साथ मुख्यमंतरी योगी आदेतिनाथ को पहुंचना है तक्रीबन पैतालीस मिनट पहले वारानसी पहुँच जाएंगे वो एरपोर्ट पर ही प्रदानमंतरी का स्वागत करेंगे और पूरी काशी जो है आज मेजबान की भूमिका में है जो बाहर से महमान आए हुए है देश के कोने कोने से प्रदानमंतरी आ रहे हैं तमाम खास महमान आ रहे हैं उनका स्वागत करने के लिए आतुर है इस वक्त हम मौझूद हैं वारानसी के दशा सुमेद घाट पर सबसे प्रमुक घाट है यहां की तस्वीरें आपको दिखाना चाहेंगे देखिए आज सुमेद घाट है या जो काशी के बाकी घाट है वाँ पर श्रतधालों की जबरदस भीड उमड़ी होई है काशी की देओ दीपाबली वैसे भी बेहत खास होती है देशी नहीं बलकि पूरी दुनिया में सबसे भवे रूप से मनाई जाती है लेकिन आज प्र रहे हैं नौकायन का मजा ले रहे हैं और गंगा के दूसरी तरफ की तस्वीर आपको दिखाना चाहेंगे उधर रेत है लेकिन उसके बावजूत है कि बड़ी संख्या में जो स्वयम सेवक हैं वो लगे हुए हैं दिये तैयार किये जा रहे हैं रंगोली सजाई जा रही है और जो श्रधालू यहां पर आए हुए हैं देश के अलग अलग हिस्सों से फिलहाल वो शाम से पहले रात से पहले वापस जाने वाले नहीं हैं क्योंकि जो मुख्या आयोजन शुरू होगा वो शाम को सूरज ढलने के बाद ही शुरू होगा तो यह जो पूरे आप घाट रहे है काशी के यह शाम को दियों की रोशनी से जग्मक हो जाएंगे और ऐसा अलोकिक नजारा दिखेगा जैसे लगेगा कि आस्मान से सभी सितारे जमीन पर उतराए हैं तो उस बेहत खास पल की तस्वीरें देखने के लिए उस खास पल का नजारा देखने के लिए जो श सब्सक्राइब के कामना तो करें गए साथी साथ देश और दुनिया से कोरोना की महामारी के कामना कर रहे हैं कि जल्दी पूरा विश्वा उबरे विरेश और मोहिनाप लगातार नजर बनाए रखें अपडेट्स के लिए आएंगे आपके पास फिलाल आपका तमाम जानका बेट आपको सिर्फ और सिर्फ एबीपी गंगा पर मिलेगे फिलाल एक छोटे से ब्रेक के लिए हम दोख रहे हैं आप देख रहे हैं एबीपी गंगा खबर आपकी जुबा आपकी